नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आज मेरे साथ हैं बिहार के परिवहन मंत्री, जी हां, संतोष निराला जी। बक्सर के तो बहुत पॉपुलर नेता हैं, लेकिन अब बिहार के मंत्री हैं। क्या इन्होंने किया है पिछले सालों में अपने विभाग को चमकाने के लिए, दुरुस्त करने के लिए, उस पर बात करेंगे, क्योंकि नया साल आ गया है और ये चुनावी साल है, तो जवाब तो देना पड़ेगा, हिसाब भी देना पड़ेगा जनता को। आपका, आपको नया साल मुबारक हो, ढेर सारी शुभकामनाएं। संतोष जी, अब तो चुनावी साल है और नया साल भी है, क्या उपलब्धियां आपकी हैं, खास उपलब्धि जिसके आधार पर आप चुनाव में जाएंगे?
देखिए, <clears throat> नए साल के मौके पर आपको भी बधाई हो। और हम लोगों ने बिहार की जनता के लिए, बक्सर की जनता हो, बिहार की जनता हो, हम लोग के आदरणीय मुख्यमंत्री जी बहुत सारा काम बिहार के हित में किए हैं। और हम लोगों ने अपने विभाग में, परिवहन विभाग में जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने जिम्मेवारी दिया, तो जब से हम लोग हैं परिवहन विभाग में भी बहुत सारा काम हम लोग किए और एक प्रकार से परिवहन विभाग को हम लोगों ने मजबूती प्रदान किया है। परिवहन क्षेत्र में अगर पटना टाउन और पटना सिटी को लिया जाए तो पटना शहरों में भी हम लोग यात्रियों के लिए, छोटे मझोले कर्मचारियों के लिए या सबके लिए बस की शुरुआत हम लोग सिटी बस की शुरुआत किया और ये सिटी बसें इतना पॉपुलर हुई और इतने लोगों ने जो है उसको लाइक किया और उस पर यात्राएं किया और एक प्रकार से एक पटना शहरवासियों के लिए एक ये परिवहन सेवा एक मिसाल कायम किया। एक बात तो आप निश्चित जानते हैं कि राजधानी है और उसके बाद अब आज तक किसी भी राज्य में परिवहन विभाग के क्षेत्र में अनुसूचित जातियों के लिए, जनजातियों के लिए कोई कार्यक्रम अन्य स्टेट में नहीं चले थे, लेकिन बिहार राज्य में माननीय मुख्यमंत्री जी के दिशा निर्देशन में हम लोगों ने बिहार के तमाम पंचायतों में पांच ऐसे लोगों को जो अनुसूचित जाति, जनजाति, अति पिछड़े समाज के लोग थे, आज रोड बन गए और लोगों को यात्रा करने के लिए सुविधाएँ देनी थी पंचायत स्तर पर, तो हम लोग पाँच पाँच लोगों को मुख्यमंत्री परिवहन योजना का भी लाभ दिए। तो एक प्रकार से जो ग्रामीण क्षेत्र सुदूर इलाके के लोग हैं वो जिला मुख्यालय से जुड़ गए, प्रखंड थाने मुख्यालय से जुड़ गए। तो ये भी एक बहुत बड़ा काम हुआ।
नहीं, देखिए, अभी पूरे देश भर में नया ट्रैफिक रूल आ गया है, कानून आ गया है। आपका विभाग लगातार हेलमेट चेकिंग कौन कौन सा लगातार अभियान चला रहा है। सीट बेल्ट नहीं बांधे हैं तो फाइन, हेलमेट नहीं पहने हैं तो फाइन। आपको नहीं लगता कि फाइन की जो रकम है, चाहे जो अभियान है, जैसे सीट बेल्ट, पटना में क्या रफ्तार होती है गाड़ी की, 10-20 किलोमीटर प्रति आवर, उसमें सीट बेल्ट की क्या जरूरत है? लेकिन पकड़ेगा पुलिस वाला चाहे आपका विभाग तो हजारों रुपया फाइन है। हेलमेट को लेकर लगातार अभियान चलाया जा रहा है, तो जनता की भी सुविधा का ध्यान रखेंगे ना आप लोग?
देखिए, <clears throat> इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस पर परिवहन विभाग चलता है। बहुत सारा एक्ट है जो सुप्रीम कोर्ट गाइड करता है। और अभी जो रोड सेफ्टी के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने गाइड किया केंद्र सरकार को, और केंद्र सरकार ने जो एक्ट बनाया और उस एक्ट के तहत हम लोगों ने बिहार में भी लागू किया, पूरे देश में लागू हुआ, कई एक प्रकार की बातें आई और ये बिहार में भी बहुत सारे लोगों ने और मीडिया के साथियों ने भी इस बात को मजबूती से उठाया, हम लोग जवाब दिए। लेकिन मेरा अपना मानना है स्पष्ट कि जो बिहार में दुर्घटनाएँ बढ़ रही है, हालाँकि दुर्घटनाएँ जो बढ़ रही है वो देश चिंतित है, लेकिन हम बिहार के हैं और बिहार के परिप्रेक्ष्य में जो दुर्घटनाएँ बढ़ रही है और उसमें आम लोगों का, हर परिवार के लोगों का कहीं ना कहीं वो आघात पहुँचता है, लोगों की मृत्यु होती है, कोई विकलांग होते हैं। तो उस श्रेणी में जो एक्ट बना और इस एक्ट को मजबूती के लिए हम लोगों ने काम यहाँ शुरू किया। एक लोगों के अंदर डर पैदा हो, भय पैदा हो कि हमें जो है सीट बेल्ट लगाना है, हमें हेलमेट लगाना है, हमें गाड़ी का कागजात सही रखना है, या हमें जो रोड यातायात के नियमों का पालन करना है। ये सारा चीज़ एक प्रकार से एक्ट तो है ही, इसको हम लागू किए ही हैं, लेकिन इसके साथ साथ आम लोगों को इसके प्रति जागरूक करने के लिए हम लोगों ने प्रशासनिक स्तर पर भी काम शुरू किया है और आम लोगों के बीच में भी संस्थाओं के माध्यम से भी हम लोग काम शुरू।
देखिए, कई राज्यों ने लागू किया है, लेकिन कई राज्यों ने उसमें संशोधन किया है, जुर्माने की रकम को घटाई है। अब पटना शहर में, दिल्ली में बहुत अंतर है। पटना में 20 से ज़्यादा या 30 से ज़्यादा किलोमीटर प्रति आवर की रफ्तार से गाड़ियां दौड़ नहीं सकती, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। यहाँ सीट बेल्ट के लिए क्यों दस हज़ार जुर्माना होगा?
हाँ, हेलमेट जरूरी है, लेकिन सीट बेल्ट क्यों जरूरी है पटना में? तो लोगों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए आप कुछ तो सुधार कर सकते हैं ना अपने लेवल पर।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी की बात हम लोग रखे थे और ये बात को हम लोग विभाग के स्तर पर इसकी समीक्षा हम लोग कर रहे हैं, अन्य राज्यों की भी समीक्षा हम लोग कर रहे हैं और वो सारी बात को हम लोग इसको अपने केंद्र बिंदु में रखे हैं। लेकिन
आने वाले दिनों में जुर्माने में कमी हो सकती है दूसरे राज्यों की तरह?
इसकी अभी समीक्षा की जा रही है और समीक्षा के बाद इस पर हमने अपना बयान पूर्व में भी दिया था और माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी उस बयान को देखा और निश्चित तौर पर कुछ ऐसे जुर्माने हैं जिस वो जो नगवार लगते हैं, तो बिहार हित में, आम जनता के हित में उसमें हम लोग कुछ।
अरे पच्चीस हजार का स्कूटर और पैंतीस हजार रुपया फाइन हो जाए तो संतोष निराला चुपचाप देखते रहेंगे?
अब इस पर अभी फ़िलहाल में जब तक हम कुछ करेंगे नहीं तब तक इस पर कुछ हम कह नहीं सकते हैं। लेकिन निश्चित
आपकी राय तो बताइए, आपकी सोच क्या है?
हम तो विभाग के, देखिए इस विभाग के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं और हम लोग उसको समीक्षा कर रहे हैं और समीक्षा के बाद निश्चित बिहार हित में, जनता के हित में, आम लोगों के हित में हम लोग फैसला लेंगे।
रोड सेफ्टी का मतलब लोगों को जागरूक करना है, न कि लोगों को एक्सटॉर्ट करना, उनसे पैसा वसूलना। तो आपका विभाग तो लग रहा है कि वो पैसे वसूलेगा लोगों से जुर्माना के नाम पर,
देखिए, मेरा केवल एक विभाग ही नहीं है, पूरा का पूरा जो प्रशासनिक आपका तंत्र है, सारे लोगों को बताया गया है। सारे लोग कहीं ना कहीं, अब डीएम है, एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, एसपी है, पुलिस अफसर है, सारे लोगों को इनमें इन्वॉल्व किया गया है कि आप रोड सेफ्टी का पालन करें और कराएं। सारे लोगों को कहा गया।
लेकिन लोगों को प्रताड़ित ना करें, ये तो होना चाहिए ना।
देखिए, ये बात तो एकदम पुरजोर तरीके से मैं कहूँगा और पहले भी मैंने कहा है कि ये प्रशासनिक तंत्र जो है, ये इसकी जवाबदेही और जिम्मेवारी केवल ये है कि लोगों को प्रेमवश उसको जागरूक करते हुए रोड सेफ्टी, यातायात नियमों को पालन करावें।
तो आपने सुन लिया परिवहन मंत्री का, ये साफ साफ तो नहीं कर रहे हैं लेकिन दुखी जरूर है कि जिस तरह से परिवहन कानून के जरिए जुर्माना वसूला जा रहा है लोगों से, उससे तो लगता है कि लोगों को जागरूक कम, प्रताड़ित करने का काम ज़्यादा किया जा रहा है। वैसे संतोष निराला समय समय पर इस सवाल को उठाते रहे खुद, लेकिन अभी जब तक कोई फैसला नहीं ले लेते, जब तक सूबे के मुखिया को भरोसे में नहीं ले लेते तब तक कुछ ऐलान नहीं कर पाएंगे। लेकिन उम्मीद करिए कि नए साल में परिवहन मंत्री आपके लिए कुछ बड़ा ऐलान करेंगे और जो जुर्माने की राशि है उसमें कमी हो सकती है। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि पिछले छः महीने में छः लाख लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, ग्यारह करोड़ लोगों ने देखा है। आप भी देखिए और आप भी सब्सक्राइब करिए।